नमस्कार किसान साथियों स्वागत है आपका SKG इंजिनियर यूट्यूब चैनल में देखे किसान साथियों आज हमारे पास 2010 मडल का का ISR 485 टेक्टर आया है पल्टी पिलोग के सिस्टेम के लिए तो इस टेक्टर में हम पल्टी पिलोग के सिस्टेम को फिटिंग करेंगे लोर्विन कंपनी का देखिए यहां से पावर नली जो नजर आ रही है आपको यहां से हम इसमें रेड्यूसर के लिए फिटिंग करेंगे और इसमें हम लोर्विन कंपनी का डिस्ट्यूटर लगा कर पल्टिप लोग के दोनों वाले ब्लाग फिटिंग करेंगे तो आप देखिए यहां से सुरुवात कर रहे हैं हम सबसे पहले इसको खोल कर इसमें 24 एमें वाला आइसर का रेडूसर फिट करेंगे उसके बाद डिस्ट्यूटर लगाने की प्रोसेस करेंगे कर दाले इसके बादे बादर आपिख प्रोसे उगूसर भ्रोसे करेंडाओ सक्प्रस प्रοसे करेंगे करेंग भूप्ट कर दो कि लुट्ट करें है ठाईम है उन्हें है फुट कर दोपा दो कर दोब चली है झाल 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 पल्टी पिलों का डिस्टिबूटर फिटिंग क्या है यहां से हमने पावर और नूटल की सप्लाई लेकर इसमें जो है दोन अलियो वाल ब्लाग डिस्टिबूटर फिटिंग क्या है आपने यहां पल्टी प्लोव के वाल ब्लाग डिस्टिम लगवाना हो हमारे यहां सभी परकार के टेक्टरों में पल्टी फ्लो के वाल प्लाफ सिस्टम लगाए जाते हैं यह ISR 485 माडल था 2010 का तो आपके साफ़े हैं इसमें हमने दिट्ट किया था अगर हमारे वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आगे शेयर कीजिएगा रही कीजिएगा